दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम साइंस के टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में जो हम टोटल 20 क्वेश्चन करने वाले हैं ना, इसमें से 15 क्वेश्चन ऐसे हैं जो पिछले साल के बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, दिल्ली हो गया और राजस्थान में जो बीएड के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं और उसमें जो जनरल साइंस के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें पूछे गए हैं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड आज जो है ना आप लोग प्लीज़ यार सभी लोग जो है ना स्कोर जरूर बताना कि आपने जो है कितने सही आपके हुए, क्योंकि दोस्तों आज के जो क्वेश्चन है ना वो पिछले साल के पेपरों में पूछे गए हैं एंड इससे पता लग पाएगा कि आपकी कितनी ज़्यादा तैयारी हो पाई है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सभी जो क्वेश्चन है वो बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए हैं। अब आप सोच रहे होंगे सर बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो टेंथ लेवल से ज़्यादा होगा, तो नहीं, टेंथ लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बट हाई लेवल के होते हैं। तो ऐसा तो है नहीं, क्या पता डीएलएड के एंट्रेंस एग्जाम में भी वो दे सकते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए मैं जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूँ आपको। लीजिए आप लोग एक बार क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो उत्तराखंड, उत्तराखंड में जो डीएलएड के लिए एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, हिमाचल प्रदेश में भी जो है ना डीएलएड के लिए एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, तो उसमें भी पूछे गए हैं जनरल साइंस के क्वेश्चन। चलिए तो हम शुरू से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, बल का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है ना। फोर्स का एसआई मात्रक क्या होता है। देखिए एसआई का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, ठीक है ना, उसको हम शॉर्ट फॉर्म में एसआई के नाम से जानते हैं। अब बल का एसआई मात्रक क्या होता है, तो दोस्तों option A newton, option B watt, option C ampere, option D kelvin. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ना, बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? ऑप्शन ए न्यूटन। तो न्यूटन देखिए साथ ही साथ जो है ना आप लोग याद भी कर लीजिएगा, तो न्यूटन जो होता है वो बल का एसआई मात्रक होता है। Option B watt, option C ampere, option D kelvin. तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ना, शक्ति का एसआई मात्रक वॉट होता है, ठीक है ना, वॉट. तो आज हम जो है क्वेश्चन को जल्दी से करते हैं। द प्रेशर का जो है एसआई मात्रक क्या होता है? ऑप्शन ए है हमारा पास्कल, ऑप्शन बी है हमारा बाट, ऑप्शन सी है हमारा एम्पियर, ऑप्शन डी है हमारा न्यूटन। तो देखिए दोस्तों शक्ति का एसआई मात्रक तो वॉट होता है, न्यूटन जो होता है ये बल का एसआई मात्रक होता है, तो दाब का एसआई मात्रक जो होगा हमारा पास्कल। पास्कल जो थे ना एक वैज्ञानिक थे, उसी के नाम पर जो है दाब का एसआई मात्रक रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन ए यशद लेपन, ऑप्शन बी किण्वन, ऑप्शन सी विस्थापन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फर्मेंटेशन के द्वारा जो है ना एल्कोहल का निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। इसका राइट जो आंसर होगा वो होगा यशद लेपन। तो दोस्तों इंग्लिश में भी जो है ना नाम आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार होता क्या है ना हिंदी में कई एक चीज के कई नाम होता है पर इंग्लिश में जो है एक ही नाम होते हैं। तो इस सिचुएशन में अगर आप जो है इंग्लिश के भी जो है आप याद रखेंगे ऑप्शन, तो इससे क्या होगा कि अगर यहाँ पर कुछ भी घुमा फिरा कर अगर ऑप्शन दिया जाए तो आप लोग समझ जाएंगे। तो इसलिए इंग्लिश के भी ऑप्शन जो है जरूर पढ़ना आप लोग उसमें क्वेश्चन में। तो ये क्वेश्चन नंबर जो फाइव है ना, किसे हम कोशिका का शक्ति केंद्रक भी कहते हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन जो है मैंने चार से पांच दिन पहले जो है करवाया था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पता है मैं क्यों शामिल किया हूं आज के टेस्ट में, इससे मैं ये चेक करने के लिए शामिल किया हूं क्योंकि दोस्तों इससे पता लग पाएगा कि कितने स्टूडेंट जो है सही आंसर कर पाते हैं और कितने स्टूडेंट जो है अभी तक याद है उनको। क्योंकि दोस्तों अगर आप जो है भूल जाएंगे तो फिर कोई फायदा नहीं है, क्योंकि दोस्तों साथ ही साथ आपको याद भी करते जाना है। देखिए ये क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया तो सभी स्टूडेंट जो है इसका आंसर देंगे एंड मैं चेक करूंगा, अगर आप गलत आंसर करते हैं तो उसको जो है मैं सही भी करूंगा। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग जो है साथ ही साथ याद भी कर लीजिएगा। अब इसको इसीलिए शामिल किया ताकि इससे मैं पता लगा पाऊँ कि स्टूडेंट जो है कितने ज़्यादा टाइम तक जो है वो याद रख पाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, खाने के नमक का रासायनिक नाम क्या है? Option A sodium chloride, option B sodium bicarbonate, option C sodium carbonate, option D calcium sulphate. तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा खाने के नमक का रासायनिक नाम होता है सोडियम क्लोराइड, ठीक है ना। खाने के नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। देखिए यहां पर पूछा गया है जब किसी विद्युत परिपथ में एक सेकंड में एक कूलाम आवेश का प्रवाह होता है तो परिपथ में बहने वाली धारा का मान क्या होगा? ऑप्शन ए एक एम्पियर, ऑप्शन बी दो वाट, ऑप्शन सी तीन पास्कल, ऑप्शन डी चार न्यूटन। दोस्तों इस तरीके से क्वेश्चन को घुमा फिरा कर पूछा जाएगा। तो यही बेनिफिट है कि अगर हम समझ कर जाएंगे ना तो वहां पर हम क्वेश्चन को कर पाएंगे। क्योंकि देखिए दोस्तों अगर आप याद करके जाएंगे तो क्वेश्चन मान लीजिए अलग तरीके से घुमा कर देता है तो याद करा हुआ काम नहीं आएगा। अगर आप समझ के जाते हैं तो वहां पर क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। सेम मैथ जैसा ही होता है, मैथ में जो क्वेश्चन हम करके जाते हैं सेम वही नहीं आता, उसको घुमा फिरा कर दिया जाता, बट हम समझ कर जाते हैं तो उसको हम कर पाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एक एम्पियर, ठीक है ना। जब किसी विद्युत परिपथ में एक सेकंड में एक कूलाम आवेश का प्रवाह होता है तो परिपथ में बहने वाली धारा का मान जो होता है एक एम्पियर होता है। क्वेश्चन नंबर एट, विद्युत आवेश इलेक्ट्रिक चार्ज का एसआई मात्रक क्या होता है? तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर जो है ना, अगर आपको बाकी चीजें पता है तो फिर आप आसानी से कर पाएंगे। देखिए यहां पर देखिए न्यूटन, ठीक है ना, तो बल का एसआई मात्रक हमारा न्यूटन हो गया। उसके बाद पास्कल, तो दाब का एसआई मात्रक जो होता है पास्कल हो गया। उसके बाद एम्पियर, तो विद्युत का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। तो यहां पर हमारा क्या बचा, कुलाम बचा। तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक जो होता है वो कुलाम होता है, ठीक है ना। और एम्पियर विद्युत धारा को किसमें मापते हैं, जिस उपकरण का हम प्रयोग करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एमीटर। चलिए question number nine, most important question है। एंड देखिए यहां पर एक चीज आप नोटिस करेंगे कि क्वेश्चन को किस तरीके से पूछा गया है। विद्युत आवेश इलेक्ट्रिक चार्ज के गति या प्रवाह में होने पर उसे क्या कहते हैं। अभी हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट हमारा क्या था, एक बार जल्दी से देखिए। क्वेश्चन नंबर हमारा एट था विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, बट वहां पर क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर नाइन में, यहां पर पूछा गया है कि जब इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है ना, जब वो गति में होता है, मोशन में होता है, प्रवाह में होता है, मतलब कि वो चलता हुआ रहता है, तो उसे हम क्या कहते हैं। तो देखिए दोस्तों समझिए, यहाँ पे उसे हम ऑप्शन ए विद्युत धारा कहते हैं या विद्युत आवेश कहते हैं या एम्पियर कहते हैं या न्यूटन कहते हैं। तो देखिए हमारा बल का एसआई मात्रक तो आपको पता ही है न्यूटन होता है, और विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, और विद्युत आवेश तो विद्युत आवेश तो हो ही नहीं सकता क्योंकि विद्युत आवेश हमारा क्वेश्चन ही है। तो ये जो है विद्युत धारा हम कहते हैं, ठीक है ना, विद्युत धारा कहते हैं। कि आप लोग जो है ना एक चीज नोटिस किए होंगे, जब आप फोन चार्ज करते हैं तो जब लाइट चली जाती है तो इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है ना वो प्रवाह मतलब गति नहीं करता है, तो इसी वजह से जो हमारा फोन चार्ज नहीं हो पाता है। तो जब ये गति करता है, जब लाइट आ जाती है तो जो हमारे चार्जर होते हैं उसमें विद्युत आवेश जो होते हैं ना वो गति करते हैं, तो इस प्रकार उसे हम क्या बोलते हैं, विद्युत धारा बोलते हैं, ठीक है ना, समझ गए। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन किस तरीके से पूछा गया है, किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, यहाँ पर जो है ना आप बीच लिख लीजिएगा, किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवों के अंतर को हम क्या कहते हैं। ऑप्शन ए विभवांतर कहते हैं, ऑप्शन बी पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं, ठीक है ना, ऑप्शन सी वोल्टता कहते हैं, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना ये तीनों जो ऑप्शन है वो सेम ही है, तो इसका राइट आंसर जो होगा उपरोक्त सभी। इस तरीके से क्वेश्चन को पूछा जाता है, देखिए यहाँ पर आप खुद समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो दोस्तों अभी तक जो है ना हमने 300, इसको मिलाकर जो है हमारे 360 क्वेश्चन हो जाएंगे। साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन अभी तक जो हमने किए हैं 360 किए हैं। तो प्लेलिस्ट को आप लोग चेक कर लीजिएगा, वहीं पे सारा वीडियो जो है आपको मिल जाएगा, मैथ के भी मिल जाएंगे वहाँ पे, सोशल साइंस के भी मिल जाएंगे और इंग्लिश के भी जो है मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है ना। देखिए विभवांतर को मापने, विभवांतर को किसके द्वारा मापा जाता है, ठीक है ना, उस यंत्र को हम आखिर कहते क्या है। देखिए कुलाम आपको पता चल गया, एम्पियर विद्युत धारा कैसा ही मात्रक है, उसके बाद C newton second, option D volt मापी, तो इसका राइट आंसर होगा वोल्ट मापी, ठीक है ना। कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रक हमारा कुलाम था, ठीक है ना, और विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, ठीक है ना, तो इसका राइट आंसर जो है हमारा यही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो दोस्तों इसका आंसर जो है ना आप लोग कमेंट करेंगे, क्योंकि कल ही मैंने जो क्वेश्चन करवाया है ना उसमें इसको, इस टॉपिक को मैंने समझाया था आपको। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई को हम क्या कहते हैं? Option A parsec, option B kilometre, option C प्रकाश वर्ष, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना सबसे ज्यादा इन दोनों में स्टूडेंट जो है कंफ्यूज होंगे। कंफ्यूज इसलिए होंगे क्योंकि पारसेक और किलोमीटर, सॉरी पारसेक और प्रकाश वर्ष में जो है ना थोड़ा बहुत का अंतर है। अब वो क्या है, तो सबसे पहले देखिए मैं इसके बाद वाले जो क्वेश्चन जो है ना वो पहले मैं करवाता हूँ, ठीक है ना, उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आएंगे, देन आपको समझ में आएगा कि पारसेक और प्रकाश वर्ष में क्या अंतर होता है, ठीक है ना। उसके बाद आप जो है ना इसका आंसर कर पाएंगे, नहीं तो मैं डायरेक्ट आपको बता दूंगा तो फिर समझ में नहीं आएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसको समझिए, ब्रह्मांड इतना बड़ा और विशाल है, हमारा जो यूनिवर्स है आपको पता ही है कितना बड़ा है, तो इसकी विशाल जो है देखिए फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं, ब्रह्मांड इतना बड़ा और विशाल है कि हम इसकी दूरी किलोमीटर में नहीं नाप सकते, ठीक है ना, नहीं माप सकते।
इसलिए ग्रहों और तारों की दूरी नापने के लिए हम एक अलग मात्रक की जरूरत पड़ती है। हमें एक जो है ना एक अलग मात्रक की जरूरत पड़ती है, जिसे हम क्या कहते हैं, उसे हम प्रकाश वर्ष कहते हैं, या ऑप्शन बी किलोमीटर कहते हैं, या ऑप्शन सी प्रकाश की तीव्रता कहते हैं, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो देखिए दोस्तों, ब्रह्मांड में जो है ना आपको पता है चांद है, तारे हैं, तो इसके बीच की दूरी, मतलब कि अगर मान लें हम पृथ्वी से जो है ना धरातल से अगर हम किसी तारे की दूरी को हम मापना चाहते हैं, ठीक है ना, कितने, कितनी दूरी पे है वो, तो इस प्रकार के खगोलीय दूरी को मापने के लिए जो है ना हम प्रकाश वर्ष को, प्रकाश वर्ष का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। दूरी का जो एसआई मात्रक है वो यहाँ पर जो है ना खगोलीय दूरी, खगोलीय दूरी मतलब कि आपको यहाँ पता होना चाहिए एस्ट्रोनॉट, जहाँ पर हम तारे, तारों की दूरी, हम सूर्य की दूरी और, और बहुत सारे जो ग्रह हैं उनकी दूरी या फिर चांद की दूरी मापने के लिए जो है ना हम प्रकाश वर्ष का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 समझिए, इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, प्रकाश, एक प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? एक प्रकाश वर्ष जो है ना किसकी इकाई है, या हम प्रकाश वर्ष को जो है ना किसमें, मतलब कि खगोलीय, सॉरी यहाँ पे देखिए सबसे पहले समझिए आप, ऑप्शन ए समय का, ऑप्शन बी गति का, ऑप्शन सी खगोलीय दूरी का, ऑप्शन डी प्रकाश की तीव्रता का। तो एक प्रकाश वर्ष मतलब कि प्रकाश वर्ष की जो इकाई होता है ना वो खगोलीय दूरी होता है, मतलब कि खगोलीय दूरी को जो है हम किसमें मापते हैं। अगर क्वेश्चन दोस्तों इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, देखिए ऑप्शन बी की जगह पर गति ना देकर दूरी लिख देंगे, खाली दूरी, तो हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा समय, ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा दूरी, ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा खगोलीय दूरी और ऑप्शन डी हो जाएगा हमारी प्रकाश की तीव्रता। तो एक चीज ध्यान में रखना है कि यहाँ पे प्रकाश मतलब कि प्रकाश वर्ष की किसकी इकाई है, यहाँ पर ये पूछा गया है, तो आपको ऑप्शन जो सही करना है ना वो होगा हमारा ऑप्शन सी खगोलीय दूरी, क्योंकि खगोलीय दूरी को मापने के लिए जो है ना हम प्रकाश वर्ष इकाई को इस्तेमाल करते हैं, प्रकाश वर्ष की इकाई को जो है हम इस्तेमाल करते हैं खगोलीय दूरी मापने के लिए। यही जो क्वेश्चन नंबर अभी हमने 15 किया तो वही यही क्वेश्चन नंबर 14 में समझाया गया है कि देखिए ऐसे देखिए ग्रहों और तारों की दूरी नापने के लिए हम एक अलग मात्रक की जरूरत पड़ती है, क्योंकि देखिए किलोमीटर तो आप माप सकते हैं, बट यहाँ पे क्या है ना कि उतनी दूरी को मापने के लिए जो है हम जिसका इस्तेमाल करते हैं वो है हमारा प्रकाश वर्ष। तो अब हम समझते हैं क्वेश्चन नंबर 13। देखिए दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई यहाँ पे पूछा गया है। तो दोस्तों इसमें और इसमें मैं आपको क्यों बता रहा था कि स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे, तो देखिए प्रकाश वर्ष जो होता है ना वो लगभग नौ पॉइंट नौ पॉइंट पाँच ट्रिलियन की दूरी को मापता है, और पारसेक जो होता है ना ये लगभग 30 ट्रिलियन की दूरी को मापता है। तो अगर पूछा जाए कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई, तो वो होगा हमारा पारसेक, और दूसरे नंबर पे जो होता है हमारा प्रकाश वर्ष होगा, ठीक है ना। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए तापमान बढ़ने से कणों की गति जो ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। देखिए दोस्तों गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के बारे में मैंने आपको कल ही समझाया था, ठीक है ना। तो आप वे स्टूडेंट जिनको पता है गतिज ऊर्जा क्या होते हैं, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर आप लोग बताइएगा, ठीक है ना। तो इसका क्या आंसर, क्या आंसर इसका सही होगा? तापमान बढ़ने से कणों की जो है गतिज ऊर्जा क्या होती है, बढ़ जाती है या घट जाती है या स्थिर हो जाती है या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ना वो ऑप्शन ए होगा। तापमान बढ़ने से जो है कणों की जो गतिज ऊर्जा होती है वो बढ़ जाती है। अब बढ़ने से देखिए इसको मैं एक सिंपल एग्जांपल के द्वारा समझाता हूँ। देखिए जब खाना बनता है ना तो वहां पर जब कोई चीज़ गर्म होता है या फिर खाना जब बनता है तो उस टाइम जो होते हैं जो भी मतलब कि खाना खाने की जो भी वस्तु होते हैं वो गर्म होते हैं, तो उस समय क्या होता है उसके अंतर्गत जो कण होते हैं ना उसकी जो गतिज ऊर्जा होती है वो बढ़ जाती है। और इस सिचुएशन में होता क्या है कि जो स्वाद होते हैं वो बाहर तक जाते हैं, ठीक है ना, जो खुशबू होती है उसकी बाहर तक जाते हैं। तो इसी पर इसी प्रकार से जो हम उसे समझ पाते हैं, मतलब कि सूंघ पाते हैं। और यही अगर वो खाना जो है वो ठंडा हो जाता है तो इस सिचुएशन में जो हम उसके जो भी उसके स्मेल होते हैं, जो भी उसकी खुशबू होते हैं उसको हम सूंघ नहीं पाते। तो यही जो है इसको समझने का एक आसान तरीका है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से कौन सा ना तो तत्व और ना ही यौगिक है, ठीक है ना, ना तो तत्व और ना ही यौगिक है। तो दोस्तों देखिए इसका ऑप्शन ए वायु, ऑप्शन बी जल, ऑप्शन सी पारा, ऑप्शन डी सोडियम। तो इसका जो राइट आंसर जो होगा ना हमारा वो होगा वायु। ना तो ये तत्व और ना ही यौगिक है। तो ऐसे वस्तु या ऐसे पदार्थ, ठीक है ना, जो ना तो तत्व होते और ना ही यौगिक होते वो क्या कहलाते हैं, मिश्रण कहलाते हैं, ठीक है ना। और मिश्रण, मिश्रण जो है ना ऐसे मतलब कि तत्वों या वायु या फिर उसे हम कह सकते हैं गैसों की मतलब कि अनिश्चित अनुपात, जिसमें जैसे मान लीजिए वायु जो है ना मिश्रण होता है। अब मिश्रण का डेफिनेशन क्या होता है, तो मिश्रण में जो है ना अनिश्चित अनुपात में जो है गैसों का मिश्रण होता है। मतलब कि जैसे वायु है तो वायु में आपको पता है यौगिक, यौगिक का देखिए डेफिनेशन सबसे पहले आप ये समझिए। यौगिक जो होते हैं ना इसमें निश्चित अनुपात में तत्व और गैसेस होते हैं, निश्चित अनुपात में। अब वायु में क्या है, वायु एक मिश्रण है, तो मिश्रण में क्या होता है ना कि निश्चित अनुपात में नहीं होता है। जैसे मान लीजिए वायु में क्या है, वायु में जो है कार्बन डाइऑक्साइड है, 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, तो ये निश्चित अनुपात में नहीं है। तो वायु क्या है हमारा मिश्रण। क्वेश्चन नंबर 18, तो देखते हैं ये क्वेश्चन जो है कितने स्टूडेंट बता पाते हैं सही आंसर, क्योंकि ये जो है कल या परसों मैंने जो करवाया था उसमें मैंने करवाया था। तो दोस्तों जिनको नहीं पता तो प्लीज़ आप लोग जो है ना जरूर प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने ऐड कर दिए। पदार्थ के चतुर्थ अवस्था, अभी तक आपको मैंने बताया है कि पांच अवस्थाएं जो है खोजी जा चुकी है, ठीक है ना। जैसे एक पदार्थ हमारे पास, जैसे मान लीजिए हमारे पास वाटर है, तो वाटर जो है कितनी अवस्था में पाई जाती है, आपको पता है तीन अवस्थाएं में पाई जाती है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार पदार्थ की जो है ना पांच अवस्थाएं अभी तक खोजी जा चुकी हैं। तो पांचवा अवस्था क्या होगा, देखिए पांचवा अवस्था जो है हमारा ऑप्शन सी प्लाज्मा है, ठीक है ना।
अगर आपसे पहली अवस्था पूछा जाता है तो तरल होगा और दूसरी अवस्था अगर आपसे पूछा जाता है तो हमारा ठोस आ जाएगा, तीसरी अवस्था गैस हो जाएगा। बट ये क्वेश्चन में नहीं आएँगे इतना ज़्यादा ईजी चौथी और पांचवी अवस्था आपसे ज़रूर पूछा जा सकता है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। परसों या तरसों जो हमने क्वेश्चन किए थे तो उसमें मैंने आपको पांचवी अवस्था बताया था ना तो ये हमारा पांचवी अवस्था, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। इस क्वेश्चन को अभी मैंने समझा है दो मिनट पहले। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्र शुद्ध पदार्थों के मात्र के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? देखिए, पदार्थों की मात्रा यहाँ पर लिख लीजिएगा, ठीक है ना। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा ना, मैंने आपको बता दिया था, निश्चित अनुपात में किस, निश्चित अनुपात में जब शुद्ध पदार्थ मिला हो तो उसको हम क्या कहते हैं? यौगिक। और अनिश्चित पदार्थ में मिला हो तो उसे हम मिश्रण कहते हैं। जैसे हमारा वायु जो है वो मिश्रण है गैसों का। अब यहाँ पे देखिए, विचार जो है ये गलत यहाँ पर है, ठीक है ना। मात्रा के एक, मात्रा के एक निश्चित अनुपात में संयोग से बना पदार्थ क्या कहलाता है? यहाँ पे जो है टैपिंग में मिस्टेक हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है ना। So thank you friends, next video मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई वीडियो मैं शेयर करूंगा तो आप तक नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। So thank you, next video मिलते हैं।